जहिन दोस्तों A24 Education के यूटूब चनल पे आपका स्वागत है दोस्ते इस वीडियो में बात करने वाले हैं Ministry of Defense के नियरेक्विटमेंट के बारे में Headquarter दक्सिन भारत एरिया Iceland Ground Channel से आपका notification वो यहां पे जारी किया गया है जिसके लिए All India Candidate अपको यहां पे offline आवदन कर सकते हैं हम बात करेंगे इसके eligibility category में कैंस का eligibility category वो यहां पे रहेगा कैंस का selection process वो यहां पे रहेगा वीडियो स्टाट करने से पहले यह दिया आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को subscribe करें लाइक करें और शेयर करें जिससे की आपको आने वाली हर ब्रेटर से ही मिलती रहे चलो हम बात करते हैं इसके eligibility category में कैंस का eligibility category वो यहां पे रहेगा इसमें आपकी जो बारबर की पोस्ट जारी की गई है इसमें आपका जो पे स्केल रहेगा वो लेवल फर्ष्ट कर रहेगा इसमें आपकी एक विकेंज यह वो यहां पे जारी की गई है next पन बात करते हैं यहां पे वासमन की पोस्ट के लिए इसमें आपका जो base scale रहा वर level first कर रहेगा इसमें भी आपकी एक post अब यहां पे जारी की गई है next पन बात करते हैं पहले soff return test and skill test की इसमें आपका जो return test और skill test connect किया जाए वो iceland ground से नहीं में आपका यहां पे connect किया जाएगा next पन बात करते हैं यहां पे as limit की बात करते हैं यहां पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन की इसमें सिंप्ली आपका 10th class pass out होना जरूरी है आज नेक्स्ट बात करते हैं पर method of selection की इसमें आपका first time में वो रिटन examination है वो यहां पर connect किया जाएगा हम बात करेंगे इसके return examination syllabus के बारे में इसमें आपका syllabus है वो यहां पे क्या रहेगा इसमें आपके reasoning execution रहेंगे 25 रहेंगे English के आपके 50 क्यूशन रहेंगे Math के आपके 25 क्यूशन रहेंगे GK के आपके 50 क्यूशन रहेंगे total 1500 नमर का आपका paper है वो यहां पे रहेगा जिसमें आपको two hours का timing है वो यहां पे दिया जाएगा return test qualify होने के बाद में आपका skill test है वो यहां पे connect किया जाएगा इसमें आपकी जो final merit रहेगी वो आपके return test के जो नमर है उनके आधर पर आपकी final merit list हो यहां पे रहेगी next अपन बात करते हैं आपे how to apply इस form को आपको offline यहां पे send करना होगा next अपन बात करते हैं आपे इस form के last date की जिस दिन आपके employment news पर फिर्म published हुआ उससे 21 दिन तक आप इस form को apply कर सकते हैं next अपन बात करते हैं यहां पे आपकी जो सभी documents हैं वो आपको attached to the case form के साथ send करने होंगे साथ ही आपको to self address envelope इस form के साथ send करना होगा ठीक है दोस्तों यह आपका notification और वो यहां पे जारी किया रहा है इस notification की जो PDF है वो आपको मारे टेलीराम चैनल और WhatsApp ग्रूप पर भी देखने को मिल जाएगी जिनकी जो link का वो आपको वीडियो description में दी गई है वहां से भी आप इस रिडाउट कर सकते हैं ठीक है दोस्तों यूडियो पसंद है चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें जिससे की आपको आने वाली है अपडेटा ऐसे ही मिलती रहे जाए हैं